friends, आप अपने मोबाइल में कहीं ना कहीं ये ऑप्शन देखेंगे assistive ball, और ये कहाँ होता है, आपका कोई भी कंपनी का मोबाइल हो, हर मोबाइल में ये ऑप्शन देखने को मिलता है। चलिए इसके लिए यहाँ से हम होम पे आते हैं और होम पे आने के बाद आपको setting में जाना है और setting में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको स्मार्ट एंड कन्वीनियंट का, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। स्मार्ट एंड कन्वीनियंट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा assistive ball. अगर आपको ये ऑप्शन नहीं दिखता है तो आप डायरेक्ट setting में जा-, जाके सर्च भी मार सकते हैं। तो चलिए ये क्या होता है इसको हम यहाँ से क्लिक कर लेते हैं और ये कैसे वर्क करता है इस video में देखते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से assistive ball का ऑप्शन है, इसको यहाँ से ओपन चालू कर देंगे। चालू करने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे एक बॉल टाइप का दिख गया। ये बॉल को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से फ्रेंड्स बढ़ने इसकी जो लाइट है आप इसे ज़्यादा दे सकते हैं और चाहे तो इसे कम भी दे सकते हैं। इस तरह से ये आपके स्क्रीन पे बहुत कम दिखेगा। और यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है फ्रेंड्स, देखिए ये बॉल को आप ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा हुआ है टेप, इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। अगर एक बार हम टैप करेंगे तो एक वो बैक हो जाएगा और दो बार टैप करेंगे तो वो मल्टीटास्किंग रिसेंट बटन पे हो जाएगा। तो चलिए इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ से होम बटन पे जाते हैं और होम बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से बैक इसमें जाते हैं और देखिए ये जो बॉल है फ्रेंड्स इस पे अगर हम एक बार टच करेंगे, देखिए एक बार और हम यहाँ से ब्लूटूथ को ओपन कर लेते हैं। अब मैं इस पे अगर इस बॉल पे एक बार टच करूँगा, इस बॉल पे जैसे ही हम एक बार टच करेंगे ये बैक हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये बैक हो चुका है और ये बॉल कहीं भी आप ऊपर नीचे रख सकते हैं। और अगर हम इसको यहाँ से टच करके रखेंगे तो स्क्रीनशॉट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, तो आप समझ गए होंगे ये कैसे वर्क करता है। और अगर हम इसको दो बार टच करेंगे तो ये होम स्क्रीन आ जाएगा। तो देखिए मैंने इसे दो बार टच किया और ये रिसेंट पे आ गया। आप एक बार फिर से समझ लीजिए फ्रेंड्स, जैसे मैंने यहाँ से ब्लूटूथ को ओपन कर दिया और मुझे बैक करना है, बैक करना है तो हम यहाँ से एक बार टच करेंगे और ये बैक हो जाएगा। अगर हमें स्क्रीनशॉट लेना है तो हम इसे टच एंड होल्ड करके रखेंगे तो ये स्क्रीनशॉट हो जाएगा। और अगर हमें इसे रिसेंट पे ले जाना है तो हम इसे दो बार टैप कर देंगे तो ये हम रिसेंट पे आ जाएंगे। फिलहाल यहाँ पे एक ही ऐप को मैंने खोल के रखा है इसीलिए ऐसा दिखता है। तो चलिए इसमें और भी हम आपको बताते हैं और इसमें क्या-क्या फैसिलिटियाँ है। इसके बाद फ्रेंड्स फिर से हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद assistive ball को यहाँ से ओपन कर लिए और ओपन करने के बाद इसमें दूसरा फ्रेंड्स और भी ऑप्शन है। यहाँ पे टेप मेन्यू का ऑप्शन है। टेप मेन्यू वाले ऑप्शन पे यहाँ से क्लिक करेंगे। टेप मेन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा और आप इस बॉल को अब दूसरे तरीके से यूज कर पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स ये कैसे होता है देखिए यहाँ पे एक बार एरो यहाँ पे सिस्टम बना हुआ है, वन हैंडेड मोड है, मल्टीटास्किंग है, स्क्रीनशॉट और होम है। आप एक बॉल से यहाँ पे इतने सारे फंक्शन को यूज कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से मैं होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ और होम स्क्रीन पे आने के बाद मैं यहाँ से कुछ भी ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स देखिए इस बॉल पे जैसे आप यहाँ से क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए पांच सारा ऑप्शन आ गया और आप इसके यहाँ से एक बार क्लिक करेंगे तो बैक हो जाएगा। और ऐसे अगर यहाँ पे एक मोबाइल का ऑप्शन दिख रहा है फ्रेंड्स, अगर आप इसको यहाँ से टच करेंगे तो आपका मोबाइल जो वन हैंडेड मोड में आ जाएगा। इसका मतलब है कि आप अपने मोबाइल को एक हाथ से हैंडल कर सकते हैं। आपका जो बड़ा मोबाइल है ये छोटा मोबाइल हो जाएगा। पूरा स्क्रीन देखिए कितना बड़ा है, लेकिन ये हम एक हाथ से इसको हम चला सकते हैं और वो भी इजीली से। और इसके बाद अगर आपको यहाँ से बड़ा करना है तो आप इस एरो पे क्लिक करेंगे और ये फिर से बड़ा हो जाएगा। और अगर आपको फिर से व्हाट्सएप चला रहे हैं, आपको चैट करने में दिक्कत हो रहा है तो आप इसे फिर से टच कीजिए और ये इस टाइप से आप आराम से व्हाट्सएप, व्हाट्सएप पे जाएंगे फ्रेंड्स और यहाँ से आप एक ही मोबाइल एक ही हाथ से आप आराम से व्हाट्सएप चैट कर पाएंगे। इसके बाद फिर से मैं assistive ball पे टच करता हूँ और इसके बाद यहाँ पे रिसेंट बटन का ऑप्शन है। आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो रिसेंट बटन ओपन हो जाएगा। और इसके बाद फिर से फ्रेंड्स यहाँ से रिसेंट पे क्लिक करेंगे तो आप चाहे तो यहाँ से क्लिक करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए एक बार दबाएंगे, प्रेस करेंगे और ये स्क्रीनशॉट हो गया। इसके बाद फ्रेंड्स चाहे तो आप यहाँ से एक क्लिक में होम बटन पे भी आ सकते हैं। और इसमें और भी फ्रेंड्स और भी ऑप्शन है, आप चाहे तो इस पांच में से कोई और setting को आपको जो ज़रूरी नहीं लगता है आप उसे यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। तो वो चेंज कैसे होता है चलिए हम आपको बताते हैं। इसके लिए हम यहाँ से रिसेंट पेज पे आ जाते हैं और यहाँ से ये वाला पेज को ओपन कर दिए। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से assistive ball को जाके खोल लेना है और खोल लेने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो बैक बटन लिखा हुआ है आप इसे आराम से चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे बैक वाले बटन है, आप इसमें बैक वाले बटन को हटा करके दूसरा बटन यहाँ पे नोटिफिकेशन सेंटर को यूज कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन को भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए जैसे फ्रेंड्स मेरा यहाँ पे जो है स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है, मैं स्क्रीनशॉट को यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे लॉक स्क्रीन वाले पे चला जाता हूँ। इसके बाद मैं लॉक स्क्रीन को ओपन कर दिया। इसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ से होम स्क्रीन पे आया तो देखिए जैसे इस बॉल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन का मैसेज आ गया और मैं इसे जैसे ही टच करूँगा तो ये मेरा मोबाइल जो स्क्रीन है लॉक हो गया और पावर बटन प्रेस करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, तो मैं फिर से इसे लॉक को इनेबल कर देता हूँ। इस तरह से ये एक assistive ball बहुत ज़्यादा वर्क करता है और बहुत ही देखने में स्मार्ट लगता है। सो उम्मीद है आपको ये video बहुत पसंद आया होगा।
सो friends, video अच्छी लगी है तो video को एक यहाँ से लाइक कर दें और चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब कर इस BEL icon को प्रेस कर ऑल पे क्लिक कर दें ताकि ऐसे ही आने वाली यूजफुल video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो इस कमेंट बॉक्स में जाकर हमें कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।